गायतरी मंत्र के साथ लाभू से मनुश्य की जीवन की समस्त आवशक्ताइं पूरी हो जाए यहें। प्रनित श्री राम शरमा आचारी। उस तक का नाम गायतरी मंत्र की अध्भुच्व सामध। तो क्या आप जानना चाहेंगे कि वे साथ लाब कौन से हैं जो मनुष्य जीवन को संपूर्ण करते हैं वे साथ लाब हैं दिर्ग जीवन, दिव्य प्रान, सहयोगी संतान, अन्यान्य प्राणियों का सहकार, किर्ती, सम्रिधी और ब्रह्मोग्यान एवं बल यह सर्प्रदान करने की सामर्थ केवल गायत्री मंत्र में हैं गायत्री मंत्र में वह अद्बुत सामर्थे हैं चो मनुष्य में बीज रूप से विद्देमान सभी शक्तियों को विद्सित कर देता है और उसके बाद वह अपनी जीवन की कटिनाईय को सहस्ताप से दूर कर लेता है वह साधारन मनुष्य से देपता बन जाता है पस्तुत पुस्तक इसी गायतरी मंदर का ज्यान और विज्यान आपके समक्ष विस्तार से रखती है जिससे सब कुछ में सकता है इसमें लेखव ने अपने स्वयम के जीवन की गवाही भी दिया है ताकि आप सब भी इसका संपोन लाप्राप्त कर सकें आप स्वयम भी पढ़ें और दूसरों को भी पढ़ाएं पुस्तक के उच सद्वा क्यों गायत्री मंत्र के भीतर जो सिध्धान, सिक्षन और जो आदर्श दिये गए है वे हमको इतने प्यारे होने चाहिए जिससे हर छण हम यह समस्ते रहें कि मनश्य जीवन के साथ में ये जिम्मेदारियां भी हमारे कलेजी पर है गायत्री मंत्र का केबल जब ही ना करें बल्कि जब के साथ साथ में जो प्रेणा है, सयम की प्रेणा उसको भी ग्रहन करें जीवट, साहस, हिम्मत ये सब हमारे मनश्य शितर की शमताएं है कोशिश और भीतर की लगन आदमी की योग्यता बढ़ाने में इतने जादा सहायक होते हैं जितने हजार अध्यापक और हजार वर्षों तक सहायत्य नहीं हो सकता भौतिक जीवन में हिम्मत वाले आदमी ही सपल होते हैं उस्तव के कुछ मुख्य बिंदु है संस्कृत का उदम गायत्री ज्यान भी ज्यान की जननी जीवन के मूल सुत्रों का आधार कर्मकान के साथ तक्त्व ज्यान भी समझें सब कुछ मिल सकता है इससे सब कर्मकान के समझें सब कर्मकान भी समझें